अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। So dear students, this is Sir Nasim Zulfiqar और आज मैं आपको Lecture डिलीवर करने वाला हूँ। red spot के MCQs में सॉल्व करने वाला हूँ और चैप्टर है carboxylic acid and derivatives. Carboxylic acid और उनके डेरिवेटिव्स से रिलेटेड जो red spot के MCQs हैं वो यहाँ पर हम देखेंगे। तो अभी Lecture उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए फ्रूटफुल होगा जो MDCAT के लिए अपेयर होने वाले हैं, ठीक है, या फिर वो A levels के स्टूडेंट हैं उनके लिए, फिर जो नस्ट के लिए प्रिपरेशन करने वाले हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, चूँकि वो red spot के MCQ solve करने होते हैं। red spot के अंदर हमें थोड़े टिपिकल MCQs मिलते हैं जिसकी वजह से हमारी जो लर्निंग होती है वो बेहतर से बेहतर हो जाती है, ठीक है। तो फर्स्ट MCQs है इस पर कार्बोक्सिलिक एसिड एंड डेरिवेटिव्स में। थोड़ी बात आप जानते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में कि कार्बोक्सिलिक एसिड हमारे पास होता है, this is RCOOH, this is carboxylic acid, जिसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो ग्रुप हमारे पास है this is carboxylic group. अब उनके जो डेरिवेटिव्स होते हैं उसमें यहाँ पर OH की जगह पर X अगर आ जाए, एसिड हैलाइड आ जाए तो वो उसके डेरिवेटिव है, ठीक है। तो फर्स्ट MCQs पे आते हैं कि which class of compounds is commonly used for the artificial flavouring in jams. तो आर्टिफिशियल फ्लेवरिंग जैम्स में जो करते हैं उनके लिए कौन से कंपाउंड इस्तेमाल किए जाते हैं? याद रखिए खाने पीने की जो स्वीट चीज़ें होती हैं, क्योंकि जैम का टेस्ट जो होता है वो स्वीट होता है, जैसे मैंगो जैम या फिर इस तरह से एप्पल जैम, डिफरेंट तरह के होते हैं। अब उसमें जो है वो रियल एप्पल या रियल मैंगो उसमें नहीं डाला जाता, बल्कि उसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास कुछ फ्लेवर्स होते हैं, फूड फ्लेवर जो ऐड किए जाते हैं, और नॉर्मली ज़्यादातर आर्टिफिशियल फ्लेवर्स हमारे पास एस्टर्स की सूरत में डाला जाता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर होगा एस्टर्स। एस्टर आप जानते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स होते हैं ये RC double bond OOH, sorry OR, these are the esters, ठीक है। और एस्टर ज़्यादातर जो है वो हमारे पास होते हैं किसके अंदर भाई, लाइक जितने भी हमारे पास फ्रूट्स वगैरह होते हैं उनकी जो स्वीटनिंग होती है, उनकी जो मिठास होती है वो एस्टर्स की वजह से होती है। जैसे कि CH3COOC2H5, जिसको आप इथाइल एसीटेट कहते हैं, ये एक एस्टर है और ये आपके पास पाइनएप्पल के अंदर होता है। तो जो पाइनएप्पल जैम जो आपके पास होगा उसके अंदर ये वाला कंपाउंड होगा। तो फर्स्ट जो red spot के MCQs उसका आंसर हो जाएगा हमारे पास एस्टर।
सेकेंड है which compound is a product of the hydrolysis of this compound by boiling aqueous sodium hydroxide. देखो हाइड्रोलिसिस करनी है CH3 C double bond O O C3H7 की। हाइड्रोलिसिस मतलब वाटर से रिएक्शन करना है, तो ये प्लस हमारे पास हो जाएगा, ये माइनस, और ये हमारे पास माइनस होता है और ये प्लस होता है। इस तरह से आप क्या करें, बस उसको कनेक्शन कर दें, माइनस वाला प्लस के साथ जुड़ेगा, प्लस वाला माइनस के साथ जुड़ेगा, तो आपके पास एक आपके पास एसिटिक एसिड बन जाएगा और एक प्रोपाइल अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। तो कौन सा कंपाउंड, देखो ए तो बन नहीं रहा, बी भी नहीं बन रहा, लेकिन सी आपके पास बन रहा है, ठीक है, C3H7OH, that is this is the propyl alcohol. इसको आप कॉमन नेम में कह सकते हैं प्रोपाइल अल्कोहल, या फिर हम इसी को हम लोग कह सकते हैं प्रोपानोल, ठीक है। थर्ड है which compound reacts with its own oxidation product in oxidation which involves no loss of carbon to give a sweet smelling liquid. कौन सा कंपाउंड अपने ही ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट से रिएक्शन करके एक स्वीट स्मेलिंग लिक्विड देता है। स्वीट स्मेलिंग लिक्विड मतलब एस्टर देता है, और एस्टर आपको पता है एस्टरिफिकेशन के प्रोसेस से बनता है। इसमें दो चीज़ें मिक्स होती हैं, अल्कोहल मिक्स होता है एसिड के साथ, कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ। और ये बात अच्छी तरह से आप जानते हैं कि जब अल्कोहल की ऑक्सीडेशन की जाती है डबल स्टेप में तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होता है। तो अल्कोहल अपने ही ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट से रिएक्शन करके एक sweet smelling liquid that is ester की फॉर्मेशन करता है। तो इन ABCD इन चारों में से ए हमारे पास एल्डिहाइड है, बी हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, सी हमारे पास कीटोन है। तो डी ऑप्शन प्रोपन 1 ओल या 1 प्रोपनोल या प्रोपनॉल, ये हमारे पास करेक्ट आंसर होगा। तो किसका ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट होगा, प्रोपोनोइक एसिड, और उसके साथ वो मिलकर एक एस्टर की फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर जो है वो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है, this is the correct option है। नेक्स्ट है इथेनोइक एसिड, जिसको आप लोग एसिटिक एसिड भी कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है CH3COOH, has a pKa of 4.7. What will have a higher pKa value? Higher pKa value, देखो pKa value जो है ना, जिसको हम pH भी कह सकते हैं, ठीक है, pH को ही pKa values कहते हैं। जो लेस एसिडिक होगा उसकी pKa value ज़्यादा हायर होगी, ठीक है। तो which will have a higher pKa value, higher pKa value से मुराद ये हो गया कि कौन सा जो है वो इससे लेस एसिडिक होगा। तो देखो हमें पता है कि जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं RCOOH, वो ज़्यादा एसिडिक होते हैं किससे भाई? फिनॉल से। और बाकी अगर हम देखें Cl, ये Cl CH2 COOH chloroacetic acid, ये ज़्यादा एसिडिक होता है कार्बोक्सिलिक एसिड से, ये भी ज़्यादा एसिडिक होता है। HCOOH formic acid पर ज़्यादा एसिडिक होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर है फिनॉल। तो फिनॉल के बारे में मैंने बहुत सारे lectures में बताया है आपको कि फिनॉल जो है वो क्या होते हैं भाई, लेस एसिडिक होता है, less acidic than carboxylic acid होते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट होगा। नेक्स्ट MCQs है, what is the product of the reaction between phenyl methanol and ethanoyl chloride. मतलब दो कंपाउंड्स उनके रिएक्शन से प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो असल में एस्टरिफिकेशन देखते हैं क्या हो रही है यहाँ पर, C6H5 CH2OH, ठीक है, उसके रिएक्शन हमारे पास CH3 C double bond O OCl से कराया जा रहा है। ये माइनस ये प्लस हो गया और अल्कोहल एसिडिक होता है, this is plus and this is minus, तो HCl बनेगा और ये पूरा इसके साथ मिल जाएगा। तो C6H5 CH2 O CO उसके बाद CH3, ठीक है। तो ये हमारे पास इसमें डी ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास करेक्ट बनेगा। जो कंपाउंड है हमारे पास बन रहा है HCl निकाल देंगे इससे, तो C6H5 CH2O C double bond O उसके बाद CH3, इस कंपाउंड की यहाँ पर फॉर्मेशन हो गई है। Next, which of the following in aqueous solution of equal concentration has the lowest pH। किसका pH इन सबसे लोएस्ट होगा? तो हमें एसिडिटी के बारे में पता है कि इथाइल अमाइन लेस एसिडिक होता है फिनॉल से, और फिनॉल एसिडिक होता है इथेनोइक एसिड से, एथेनोइक एसिड लेस एसिडिक होता है क्लोरो इथेनोइक एसिड से। तो लोएस्ट यहाँ पर हमारे पास, अच्छा लोएस्ट pH यहाँ पर हमारे पास क्या मतलब होता है, लोएस्ट pH से मुराद के हाईएस्ट एसिडिटी, pH lowest होगा तो एसिडिक कैरेक्टर हाईएस्ट होगा, और एसिडिक कैरेक्टर हाईएस्ट हमारे पास क्लोरो इथेनोइक एसिड का होता है। That's why A option correct है। यहाँ पर इस एसिडिक कैरेक्टर की जो प्रायोरिटी लिस्ट है ये आपको याद करनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट MCQs है, food chemist wants to create the odour of pineapple for a product. An ester with this odour has the formula this. Which pair of reactants would produce this ester? मतलब C3H7 C double bond O O C2H5।
तो वो सब क्या करें, इसकी हाइड्रोलिसिस कर दें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। देखिए हाइड्रोलिसिस कर दें, सिंपल तरीका यही है। ये माइनस ये प्लस, मतलब एक आपको इथेनॉल चाहिए होगा और एक आपको ब्यूटारिक एसिड चाहिए होगा। एक को आपको इथेनॉल चाहिए होगा और एक आपको ब्यूटारिक एसिड चाहिए होगा, that is C2H5OH and C3H7COOH। This is the correct answer. तो सिंपल है, अगर आपसे पूछा जाए भाई ये एस्टर किस अल्कोहल और किस एसिड से बनेगा, जैसे आप इसकी हाइड्रोलिसिस कर दें, इसका वाटर से रिएक्शन कर दें, ऑटोमेटिकली आपको आइडिया हो जाएगा कि किस अल्कोहल और किस एसिड से ये एस्टर जनरेट हो रहा है। नेक्स्ट MCQs है, a compound X has the properties below. ये कंपाउंड एक्स से कोई अननोन कंपाउंड है, उसकी प्रॉपर्टीज दी जा रही हैं। फर्स्ट ये कि it is a liquid at room temperature and atmospheric pressure, कि जो कंपाउंड है वो हमारे पास लिक्विड है। दूसरा, it does not mix completely with water, ये वाटर के साथ कम्प्लीटली मिक्स नहीं होता। और ये एसिडिफाइड पोटेशियम मैंगनेट 7, जिसको हम लोग KMnO4 भी कहते हैं, पोटेशियम पर मैंगनेट, इसको डिकलराइज नहीं करता, डज not decolourise. देखिए इथेन की जब बात कर लेंगे तो इथेन लिक्विड तो है नहीं, इसको हटा दो। इथेनोइक एसिड की बात कर लें तो इथेनोइक एसिड या एसिटिक एसिड जिसको हम कहते हैं ना, ये विनेगर के अंदर होता है और आपको पता है ये पानी में पूरी तरह से हल हो जाता है, तो इसको भी हटा देते हैं। इथेनॉल वाटर में पूरी तरह से अगरचे हल इसको नहीं होता, लिक्विड भी है, लेकिन ये KMnO4 जो एसिडिफाइड KMnO4 होता है, क्या कह रहे हैं कि इसको डिकलराइज कर देता है, चूँकि आपको पता है इसकी ऑक्सीडेशन पॉसिबल है, ये ऑक्सीडेशन कर देता है और अगर KMnO4 के साथ ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये इसको डिकलराइज कर देगा और इथेनॉल से इथेनॉल बन जाएगा हमारा प्रोडक्ट। तो मतलब इसकी ऑक्सीडेशन पॉसिबल है, तो सी भी हट गया, तो ये डी करेक्ट आंसर हुआ। इथाइल इथेनोएट, इथाइल एसीटेट जो हमारे पास क्या है बच्चों, एक एस्टर है। आप जानते हैं एस्टर सारे लिक्विड होते हैं, वाटर में कम्प्लीटली सॉल्युबल नहीं होते, और साथ में और एस्टर की हम ऑक्सीडेशन भी नहीं करा सकते। That's why D option is the correct one according to this data. ठीक है, I hope so कि आपको MCQs clear हो रहे होंगे। अपने तौर पे कोशिश करता हूँ कि ईजीएस्ट वे पर आपको MCQs को समझा दिया जाए। नेक्स्ट है, an organic compound will decolourise dilute acidified aqueous potassium manganate 7। मतलब एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो KMnO4 को डिकलराइज कर देता है, मतलब उसकी ऑक्सीडेशन हो जाती है, but will not decolourise bromine water, लेकिन ब्रोमीन वाटर को डिकलराइज नहीं करता, मतलब कि वो कंपाउंड हमारे पास जो है वो सैचुरेटेड है। एक ऐसा सैचुरेटेड कंपाउंड जिसकी ऑक्सीडेशन हो सकती है वो ढूंढना है। ब्यूटेन सैचुरेटेड तो है लेकिन इसकी ऑक्सीडेशन नहीं होती तो कट गया। इथेनॉल सैचुरेटेड भी है, इसकी ऑक्सीडेशन भी हो जाती है।
ठीक है, तो ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इथीन ब्रोमीन वाटर को डिकलराइज कर देता है, तो ये नहीं होगा, जबकि इसका ऑक्सीडेशन हो सकती है। इथेनोइक एसिड, इसकी बात करें तो ये हमारे पास ये भी अनसैचुरेटेड होता है, ये भी ब्रोमीन वाटर को डिकलराइज कर देगा, क्योंकि आप जान सकते हैं कि पाई बॉन्ड इसके अंदर हमारे पास मौजूद होता है एसिटिक एसिड के अंदर, इथेनोइक एसिड के अंदर, तो डी भी नहीं होगा। बी ऑप्शन C2H5OH perfect है, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास पाई बॉन्ड्स नहीं होते तो ब्रोमीन वाटर को डिकलराइज नहीं करता, और दूसरी चीज़ के पोटेशियम परमैंगनेट है उसको डिकलराइज कर सकता है, चूँकि ये ऑक्सीडेशन करके इथेनॉल से इथेनॉल की फॉर्मेशन कर लेता है। ठीक है, तो बड़े कॉन्सेप्चुअल MCQs हैं, आप इसको देखें, इसको समझें। नेक्स्ट है, why is chloroethanoic acid a stronger acid than ethanoic acid? Chloroethanoic acid ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड क्यों होता है इथेनोइक एसिड से? ये आपको याद होगा कि जब मैंने GOC का Lecture दिया था तो वहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ बताई थी, और कुछ स्टूडेंट्स को याद भी होगा। GOC के अंदर, मतलब जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के Lecture के अंदर, ठीक है। जैसे कि आप एक चीज़ जानते हैं कि ये एसिटिक एसिड का अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊँ तो वो CH3COOH होता है, that is CH3 C double bond O OH, और ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन। जबकि क्लोरोइथेनोइक एसिड क्या होता है, Cl, उसके बाद carbon, this is hydrogen, hydrogen, और कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और फिर यहाँ पर OH, this is chloroacetic acid. अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्लोरीन चूँकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो क्या करेगा, ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर होने की वजह से इलेक्ट्रॉन पर अपने पास खींचेगा नेगेटिव चार्ज लाने के लिए, तो तमाम पर नेगेटिव चार्ज आ जाएंगे ना, ठीक है। इंडक्टिव इफेक्ट है, सब पर नेगेटिव चार्ज स्ट्रॉन्गर जनरेट हो जाएगा, तो ये H+ के निकलने में आसानी हो जाएगी, और जितने आराम से H+ निकल जाता है उतना ज़्यादा एसिडिक होता है। जबकि यहाँ पर इंडक्टिव इफेक्ट क्रिएट नहीं होगी इस तीन हाइड्रोजन की वजह से, तो यहाँ पर H+ का निकलना इतना आसान नहीं है। तो यहाँ पर देखते हैं तो आप ऑप्शन क्या करेक्ट है, ऑप्शन पढ़ते हैं और उसके लिहाज से आंसर देते हैं कि chlorine releases electrons and destabilizes the this, तो क्लोरीन इलेक्ट्रॉन रिलीज नहीं करता, तो रिलीज इलेक्ट्रॉन तो होगा नहीं। Chlorine withdraws electron and destabilizes the this ion, destabilize नहीं करता ये। क्लोरीन इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करके इस कंप्लीट एनायन को स्टेबलाइज कर देता है, तो ये ऑटोमेटिकली ये H+ आपके पास जो कैटायन है वो अनस्टेबल होकर रिमूव हो जाती है, इसलिए तो डी ऑप्शन होगा इसका। इसके रीज़न कि क्यों एसिटिक एसिड से ज़्यादा एसिडिक होता है क्लोरोइथेनोइक एसिड, ठीक है। ये GOC का Lecture आप जाकर देख लें, जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, इसमें मैंने ये चीज़ डिटेल में बताई हुई है कि ये जो इफेक्ट होता है इलेक्ट्रॉन पेयर खींचने का, this effect is called inductive effect. अब इंडक्टिव इफेक्ट क्या होते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन क्या होता है, रेजोनेंस किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल में मैंने आपको GOC में बता दी है। अगर आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के इन डेप्थ अगर आपको जाना है तो आपको Lecture देख लें।
नेक्स्ट है the matsutake mushroom is a delicacy added to many Japanese food. The spicy aroma of this mushroom is due to methyl cinnamate, which can be prepared in the laboratory according to the following reaction sequence. तो मिथाइल सिनामेट इस तरह से बनता है। कह रहे which reagent should be used in step 1। Step 1 के अंदर रिएजेंट कौन सा इस्तेमाल कीजिएगा, तो हो क्या रहा है स्टेप 1 में, ये जो हमारे पास COOH है carboxylic acid, ये COCl में कन्वर्ट हो जा रहा है, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड की एसिड हैलाइड में कन्वर्जन हो रही है। और आपको पता है इसके लिए हम PCl5 इस्तेमाल करते हैं, फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड। ठीक है, तो ये बहुत बेसिक है, हमने इसको पढ़ा था, इसको मैं रिपीट कर देता हूँ। अगर हम सिंपल अगर एक बात करें किसी एक कार्बोक्सिलिक एसिड की RCOOH, उसके रिएक्शन जब आप PCl5 से करते हैं, वैसे आप PCl3 से भी कर सकते हैं और SOCl2 से भी कर सकते हैं, एक ही रिएक्शंस होंगे। PCl5 से करेंगे तो ये वाला बॉन्ड क्लेवेज हो जाएगा OH वाला, और Cl जाकर यहाँ पर अटैचमेंट कर लेगा, तो ये एसिड हैलाइड की फॉर्मेशन हो जाएगी, एसिड हैलाइड, और साथ में हमारे पास POCl3 और HCl liberate हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से हमें PCl5 को यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट है an ester P with a fruity odour has the following structural formula. एक एस्टर है पी जिसका फ्रूटी ऑर्डर है, सारे एस्टर्स के फ्रूटी ऑर्डर होता है, इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला ये है। अगर आप इसको बेसिक अपने अंदाज में बना लें इसको यहाँ पर, तो I think this will make things easier for you, like this. CH3 C double bond O, then carbon oxygen, sorry oxygen, then CH2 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 फिर CH, और एक यहाँ पर CH3 और एक यहाँ पर CH3। कह रहे हैं what compounds are produced when P is hydrolyzed using hydrochloric acid. अगर P को हाइड्रोलाइज कर देंगे, मतलब वाटर से रिएक्शन कराएंगे, तो कौन से दो कंपाउंड प्रोड्यूस होंगे भाई देख लें, सिंपल मेथड है। ये हमारे पास माइनस हो गया पूरा, ठीक है, तो ये बाकी जो पूरा पोर्शन हमारे पास, अगला जो पोर्शन होता है एस्टर का, वो हमारे पास पॉजिटिव वाला पोर्शन होता है, तो ये इधर जाकर जुड़ेगा, इधर जाकर जुड़ेगा। तो एक तो हमारे पास बनेगा CH3 COOH acetic acid, ठीक है, तो एक तो एसिटिक एसिड बन रहा है CH3COOH, acetic acid तो C और D दोनों में बन रहा है, सी और डी दोनों में एसिटिक एसिड बन रहा है, तो ये भी एसिटिक एसिड, ये भी एसिटिक एसिड। दूसरा कंपाउंड देख लेते हैं, that is दूसरा कंपाउंड क्या बनेगा हमारे पास, that is CH3 है, CH है, फिर CH2 CH3 है और यहाँ पर CH3 है। तो CH के साथ CH3 twice, फिर CH2 CH, नहीं एल्डिहाइड तो नहीं बनेगा, तो अल्कोहल हमारे पास, अच्छा OH जाकर लग रहा है ना, तो अल्कोहल की फॉर्मेशन होगी, सॉरी, तो ये वाला बनेगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, this alcohol will be form. तो कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर हमारे पास बन जाएगा, ठीक है भाई। तो that I think this is clear. Next MCQ है malic acid occurs in apple. Malic acid आप जानते हैं कि एप्पल में होता है, सेब में होता है। Which substance will react with all three OH groups present in the malic acid molecule? कौन सा सब्सटेंस इन तीनों OH ग्रुप से रिएक्शन कर लेगा जो मैलिक एसिड के अंदर मौजूद है? अब देखिए मैलिक एसिड का स्ट्रक्चर थोड़ा और ओपन कर लेते हैं। This is COOH and this is CH2 then COOH। This is the formula of malic acid, ठीक है। अब कह रहे हैं कि इसमें कितने जो COOH हैं सबसे रिएक्शन कर ले, मतलब यहाँ पर एक OH यहाँ पर है और एक OH हमारे पास यहाँ पर है एसिटिक एसिड, और एक OH हमारे पास यहाँ पर है। तीनों से रिएक्शन कौन कर सकता है? तो ethanol in the presence of concentrated sulphuric acid, तो इससे तो रिएक्शन नहीं करेगा, दोनों में से कोई नहीं करेगा। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से भी नहीं करेगा। सोडियम से रिएक्शन कर सकता है, सोडियम से अल्कोहल भी रिएक्शन कर जाता है और सोडियम से आपका ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो दोनों रिएक्शन कर जाता है अपना H+ loss करके। तो सोडियम वो कंपोनेंट है, तो ये H निकलेगा तो यहाँ पर Na आ जाएगा, उसमें भी क्या होगा कि H निकलेगा और Na आ जाएगा, H निकलेगा Na आ जाएगा। तो सोडियम से इसका मतलब सोडियम से रिएक्शन आपको अल्कोहल हो या चाहे आपका कार्बोक्सिलिक एसिड हो, दोनों के दोनों जो है वो सोडियम से रिएक्शन कर पाते हैं, ठीक है। तो ये सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, सोडियम Na, ठीक है। नेक्स्ट MCQ है MCPA and 2,4-D are two widely used selective weed killers. Weed killers मतलब जो है वो कीड़े मकोड़े वगैरह मारने के लिए इनको इस्तेमाल करते हैं, इंसेक्टिसाइड से मतलब ये। Which of the following reagents will distinguish MCPA from 2,4-D? देखो क्या डिफरेंस है, ओवरऑल स्ट्रक्चर पूरा कंप्लीटली सेम ही है। यहाँ अगर आप देखें तो यहाँ पर CH2OH ये अल्कोहल है और ये आपका COOH है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। तो एसिडिफाइड सिल्वर नाइट्रेट से दोनों रिएक्शन नहीं करेंगे। Fehling solution I2 in NaOH, Na2CO3 sodium carbonate aqueous.
तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारे पास होगा, this will be correct, that will be D. Why? Because आप जानते हैं सोडियम कार्बोनेट हमारे पास एक बेस है या बेसिक सॉल्ट है, तो ये एसिड से रिएक्शन करेगा। एसिडिक वैसे अल्कोहल भी होता है, इनका अल्कोहल इतना एसिडिक नहीं होता है कि वो सोडियम कार्बोनेट से रिएक्शन कर सके, लेकिन कार्बोक्सिलिक एसिड सोडियम कार्बोनेट से रिएक्शन कर सकता है और सॉल्ट बना सकता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो MCPA और 2,4D इन दोनों कंपाउंड्स को डिस्टिंग्विश कर सकता है आपस में। नेक्स्ट है citric acid which causes the sharp taste of lemon juice has the following formula. ये सिट्रिक एसिड का फॉर्मूला यहाँ पर उन्होंने बनाया हुआ है। तो कह रहे हैं कि which reacts completely with 1 mole of citric acid, एक मोल सिट्रिक एसिड के साथ कंप्लीटली कौन रिएक्शन कर सकता है, ठीक है। 3 mole PCl5, 4 mole HCl, 4 mole Na, 4 mole NaOH, ठीक है। तो यहाँ पर 1 2 3 4, देखो 3 मोल PCl5 नहीं, क्योंकि PCl5 से रिएक्शन 4 मोल हमें चाहिए, 1 2 3 4, तो 3 मोल से नहीं होगा। 4 मोल ऑफ HCl, HCl से रिएक्शन यहाँ पर चूँकि एसिड्स हैं तो कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा। 4 मोल्स ऑफ Na, Na से देखो ये भी रिएक्शन कर जाएगा, ये भी, ये भी और ये भी, तो 4 मोल्स ऑफ Na से ये completely overall citric acid reaction कर सकता है, ठीक है। चूँकि ये सब मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि सोडियम कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल्स दोनों के साथ कंप्लीटली रिएक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the acarid mite releases lardollure to attract other mites to a host. This chemical can be destroyed by hydrolysis with acid. ये कंपाउंड यहाँ पर लिखा हुआ है कि what are the products of its hydrolysis. जब उसकी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो उसका प्रोडक्ट हमारे पास क्या बनेगा। देखो बड़े सिंपल है ना, एस्टर है असल में एक तरह का ये। तो ये हमारे पास नेगेटिव चार्ज, ये हमारे पास पॉजिटिव चार्ज यहाँ क्रिएट हो गया, और हाइड्रोलिसिस करेंगे तो H plus और OH माइनस होता है। H plus यहाँ, सॉरी ऑक्सीजन यहाँ जाकर मिलेगा और ये यहाँ जाकर मिलेगा, तो एक तो हमारे पास बनेगा formic acid HCOOH। Formic acid इनमें से 1 2 3 जगह पर बन रहा है, और दूसरा हमारे पास अल्कोहल बनेगा, यहाँ अल्कोहल नहीं बन रहा काट दो, यहाँ भी अल्कोहल नहीं बन रहा काट दो, ये डी में अल्कोहल बन रहा है, तो डी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, चूँकि एस्टरिफिकेशन का रिवर्स प्रोसेस है। नेक्स्ट है कि the final stage in its manufacture is an esterification. ये एक कोई कंपाउंड है, इसको एकेरॉल का नाम दिया जा रहा है। Which alcohol is used to form the ester, किस अल्कोहल को यूज़ किया जाएगा इस एस्टर को बनाने के लिए। देखो एस्टर वाला अल्कोहल वाला पार्ट यहाँ से आता है, ये पूरा पार्ट जो होता है वो कार्बोक्सिलिक एसिड से आता है। तो ये हमारा यहाँ पर हमारे पास OH अगर इधर लगा देते हैं तो this will be isopropyl alcohol जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है। आइसोप्रोपाइल अल्कोहल को प्रोपन टू ओल भी कहते हैं, तो डी ऑप्शन यहाँ करेक्ट है।
इस कंपाउंड को बनाने के लिए एस्टर है, तो हमें अल्कोहल जो यूज़ करना पड़ेगा वो यहाँ से ब्रेक कर दो बॉन्ड को, यहाँ OH लगा दो, this will be isopropyl alcohol और 2 प्रोपेनॉल। नेक्स्ट है red spot MCQs। Next है कि an ester with an odour of banana has the following formula. एक एस्टर है जिसका बनाना जैसा ऑर्डर होता है, उसका फार्मूला ये है। In which of the following will the substances react together to produce this ester. कौन से दो कंपाउंड ये एस्टर बनाएंगे? देखो बच्चे यहाँ पर क्या हो रहा है कि CH3 C double bond O, उसके बाद O, फिर ये CH2, फिर CH, फिर CH, फिर कार्बन कार्बन, इस तरह से ना 1 2 3 4 कार्बन, 2 3 4 कार्बन, ठीक है। और यहाँ अटैचमेंट है। देखो ये वाला पोर्शन आपको बताया था मैंने, ये वाला पोर्शन आपका बनता है अल्कोहल से, ये वाला पोर्शन बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड से। तो कार्बोक्सिलिक एसिड चाहिए आपको एसिटिक एसिड, तो एसिटिक एसिड यहाँ पर CH3COOH यही वाला है, और एसिटिक एसिड तो है नहीं, ना ये एसिटिक एसिड है, ना ये एसिटिक एसिड है, ना ये एसिटिक एसिड है, तो डी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इन दो को रिएक्शन कराएंगे तो सूरत में हमारे पास एस्टर हमें जो मिलेगा वो ये वाला मिलेगा, this compound will be produced, ठीक है जी। नेक्स्ट का सवाल है कि a manufacturer wishes to make methyl salicylate, the aromatic liniment of oil of wintergreen from salicylic acid. How is the esterification of salicylic acid best achieved? So this is salicylic acid और इसको मिथाइल सैलिसाइक्लेट में कन्वर्ट करना है, मतलब ये COOH group लगा हुआ है यहाँ पर, इसको COOCH3, मतलब एस्टर में चेंज करना है, एस्टरिफिकेशन करनी पड़ेगी। तो क्या करना होगा इसके साथ? तो एस्टरिफिकेशन करने के लिए खुद एक कार्बोक्सिलिक एसिड है, तो इसको हमें अल्कोहल के साथ रिएक्शन करना पड़ेगा, वो भी सल्फ्यूरिक एसिड भी चाहिए और वार्म चाहिए, ठीक है। तो heating it under reflux with a methanol and a little concentrated sulphuric acid, D option correct हो जाएगा। क्योंकि आपको पता है एस्टरिफिकेशन हमेशा सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में होती है, जो कंसंट्रेटेड होगा, और हीटिंग भी करते हैं इसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following gives the correct order of acidic strength. इनमें से कौन सा जो है वो करेक्ट ऑर्डर आपको दे रहा है एसिडिक स्ट्रेंथ का, सॉरी करेक्ट ऑर्डर आपको यहाँ पर एसिडिक स्ट्रेंथ का किस में आपको मिल रहा है, ठीक है, ये बताना है। Strongest first for ethanoic acid, chloro ethanoic acid and phenol. आपको पता है कि ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता था क्लोरो इथेनोइक एसिड, फिर इथेनोइक एसिड और फिर फिनॉल। ये मैंने आपको बता दिया अभी Lecture के स्टार्ट में ही। तो ये क्लोरो इथेनोइक एसिड सबसे पहले, then उसके बाद एसिटिक एसिड, then उसके बाद फिनॉल। तो डी ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है aspirin has the following structure. Aspirin आप जानते हैं कंपनी में ये डिस्प्रिन के नाम से मिलती है, मेडिकल स्टोर्स वगैरह में। ये हेडेक पेन रिलीवेंट है, मतलब ये पेन को रिलीज करती है डिस्प्रिन। तो कह रहे हैं when aspirin is hydrolysed by acid present in the stomach what products are formed. Stomach में आप जानते हैं कि HCl होता है, तो एसिड की वजह से डिस्प्रिन क्या होता है, हाइड्रोलाइज हो जाता है। हाइड्रोलाइज होकर ये क्या बनाएगा, चूंकि ये एस्टर है, since it is an ester, तो एस्टर इस तरह से टूटता है भाई, सब जानते हैं इस तरह से टूटेगा, ये माइनस और ये पूरा पोर्शन प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन H से जाकर जुड़ जाएगा तो एसिटिक एसिड बनेगा, और ये वाला पोर्शन OH से जाकर जुड़ जाएगा। एक तो एसिटिक एसिड आएगा हमारे पास और ये हमारे पास ये वाला अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास करेक्ट होगा, that is very simple. Next है 45, नेक्स्ट MCQs है डोपामाइन is a neurotransmitter. सुना होगा जो मेडिकल वाले हैं, जो प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, वो जानते हैं डोपामाइन एक हार्मोन है और एक न्यूरोट्रांसमीटर है ये। Its absence from the human being might lead to Parkinson disease, और यही अगर कम हो जाए तो फिर पार्किंसन डिजीज़ एक बीमारी है, वो हो जाती है। ये डोपामाइन का फॉर्मूला है। What is produced when dopamine is dissolved in aqueous sodium hydroxide? Aqueous NaOH में डिसॉल्व करेंगे तो क्या बनेगा? देखो NaOH में डिसॉल्व करने से हमारे पास यहाँ पर किस चीज़ की फॉर्मेशन होगी, चूँकि बेस से रिएक्शन करेंगे तो जो एसिड होंगे ना वो अपना H+ loss करना शुरू कर देंगे, तो ये अपना H+ loss कर देगा तो ये माइनस आ जाएगा, ये वाला अल्कोहल अपना H+ minus कर देगा और ये पूरा जो है वो प्लस निकल जाएगा और ये CO2 minus, COO minus बच जाएगा। तो जो प्रोडक्ट हमारे पास एंड आएगा, 3 सोडियम हमारे पास अलग होंगे और ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ना, ठीक है। यहाँ पर भी माइनस आया, यहाँ पर भी माइनस आया और यहाँ पर भी माइनस आया और 3 Na+ अलग हो गए यहाँ से, ठीक है। तो जो अल्कोहल्स होते हैं और जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं NaOH से दोनों रिएक्शन कर जाते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड मतलब NaOH। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये काफ़ी सारे MCQs मैंने red spot के डिस्कस किए आपके सामने। फिर से बताता चलूँ कि जो बच्चे MDCAT के लिए प्रिपरेशन करने वाले हैं या फिर नम्स के लिए प्रिपरेशन करने वाले हैं या फिर जो है वो आप प्रिपरेशन करने वाले हैं आगा खान यूनिवर्सिटी के लिए, AKU के लिए, या फिर आप A levels के लिए एंट्री टेस्ट के लिए टेस्ट देना चाहते हैं, या फिर अगर आप नस्ट का टेस्ट देना चाहते हैं, या फिर कोई स्टूडेंट सेट का टेस्ट दे रहे हैं, उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो है वो red spot जो है ना सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है। और यूट्यूब के अंदर अब शायद किसी ने ये केमिस्ट्री का सॉल्व नहीं कराया मैं, तो मैं इसलिए इसको करवा रहा हूँ ताकि आपकी तैयारी अच्छी तरह से घर बैठे हो सके।
तो थोड़ी कंट्रीब्यूशन मुझे आपसे भी चाहिए कि आप अगर न्यू हैं मेरे Lecture को देख रहे हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप मेरे लेक्चर्स को शेयर करेंगे, मुझे मोटिवेशन मिलेगी, मैं और ज़्यादा इस तरह के लेक्चर्स आपके लिए डेली बेसिस पर अपलोड करूँगा। ठीक है, तो बेस्ट ऑफ लक तमाम स्टूडेंट्स को अपने टेस्ट के लिए, जो भी टेस्ट आप देने वाले हैं एंट्री लेवल के लिए। इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी नए Lecture के साथ। तब तक के लिए अपने टीचर Sir Nasim Zulfiqar को।